Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Farah's Zaika. और आज मैं एक ऐसी रेसिपी के साथ आई हूँ जिसको इंट्रोडक्शन की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाइनीज़ खाना पसंद करते हैं तो आपने इसको ज़रूर ट्राई किया होगा और ये भी सोचा होगा कि इसको घर में कैसे बनाया जाए। तो मैं आपको अपना वर्जन दिखा रही हूँ इस रेसिपी का जो सबसे ईजी है। आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। सबसे पहले मैंने यहाँ पर 1 tablespoon ginger garlic paste ले लिया है। हम यहाँ पर मैरिनेट प्रिपेयर कर रहे हैं सबसे पहले, और इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1 teaspoon of vinegar and इसमें डाल रही हूँ मैं 1 teaspoon of dark soya sauce. और सोया सॉस के बाद हम इसमें ऐड करेंगे 1 teaspoon of Kashmiri red chilli powder. ये एक बहुत ही अच्छा कलर देता है। और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ 4 tablespoons of cornflour powder और यहाँ पे 3 tablespoon of refined flour यानी मैदा, half teaspoon of crushed black pepper powder और थोड़ा सा 1 पिंच ऑफ कलर। अगर आपके पास फूड कलरिंग हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। ये मैं फूड कलर ऐड कर रही हूँ, ऑरेंज रेड कलर है ये। और मैं यहाँ पर 1 पिंच ऑफ अजीनोमोटो ऐड कर रही हूँ। ये Chinese Salt है, आप स्किप भी कर सकते हैं। और नॉर्मल सॉल्ट जो हमारा टेबल सॉल्ट होता है वो हम अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर रही हूँ। और उसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे 2 टीस्पून्स ऑफ Shezwan Sauce और 1 होल एग। इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये मैरिनेशन हाफ kg chicken का है, हाफ kg chicken lollipop का, जिसमें क्लोज टू 18 to 20 lollipops आती है। और ये कॉर्नफ्लावर और मैदा डालने से बहुत ही अच्छी और क्रिस्पी हो जाती है ये लॉलीपॉप्स। ये मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है इसको हाथों से। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे, आप देख सकते हैं फूड कलरिंग से कलर कितना अच्छा आ गया है, एकदम वाइब्रेंट। और ये जो हमने चिकन को अच्छी तरह से वॉश करके ड्रेन कर लिया था हमारी लॉलीपॉप्स को। नॉर्मली हमारे चिकन शॉप्स पे अगर हम इनको बोल दें कि लॉलीपॉप्स बनाकर चाहिए तो वो उसी तरह से बनाकर देते हैं, नहीं तो आप घर में भी बना सकते हो उसको विंग्स को लेकर। इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और उसको हम मैरिनेट करके रख देंगे। आप इसको 2 to 4 hours के लिए रख सकते हैं। इसमें मैं रेड चिली सॉस बताना भूल गई थी आपको, तो यहाँ पर मैंने 1 teaspoon of red chilli sauce डाला है।
किसी भी फ्राई या जो भी मैरिनेशन वाली डिश होती है उसमें मैरिनेट करके रखना बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। वो प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। तो आप इसको 2 to 4 hours के लिए रख दें। मैंने इसको 4 आवर्स के लिए रख दिया था। और यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में ऑयल गरम करने रख दिया है। मैं यहाँ पर चेक कर रही हूँ ऑयल गरम हुआ है या नहीं। तो ऑयल हमारा परफेक्टली गरम हो चुका है। हमको बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है और बहुत कम भी नहीं होना चाहिए। इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम फ्राई करेंगे। एक एक ऐसे बैचेस में डालेंगे हम और एक साइड से हम इसको अच्छी तरह से फ्राई होने देंगे। तो मैंने यहाँ पर एक बैच ऑफ लॉलीपॉप्स डाल रही हूँ। एक बैच में मैं close to 4 to 5 lollipops add करूँगी। मेक श्योर कि वो एक बहुत ज़्यादा क्लोज़ नहीं हो, नहीं तो वो चिपक जाएंगे। आप देख सकते हैं क्लोज टू 3-4 मिनट्स के बाद मैंने उसको साइड को टर्न किया है और अच्छा सा कलर आ गया है। एक साइड से क्रिस्पी भी हो चुकी है। तो मैंने 5-5 के बैचेस में इसको फ्राई किया है और 3 to 4 minutes के बाद आप जितना मैरिनेट ज़्यादा रखेंगे उतनी जल्दी कुक भी हो जाएगी, क्योंकि ये पीसेस बहुत टेंडर होते हैं। इसको मैंने पेपर टॉवल पे निकाल लिया है इस तरीके से और ये गया मेरा सेकंड बैच ऑफ चिकन। ये आप किसी कोई गेस्ट आए तो उसके लिए भी एज ए एपेटाइज़र डिश भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही क्विकली भी बन जाती है और घर के इंग्रेडिएंट्स से बन जाती है और देखने में भी बहुत अच्छी लगती है।